चले दोस्तों आज किस वीडियो में लोग सदीस और अदीस के बारे में पढ़ेंगे मतलब एक बहुत ही एहम टॉपिक हम लोगे स्टाट करने जिसका नाम सदीस और अदीस है तो आज हम लोग सदीस के बारे में सारी बाते में सिकली जानेंगे और मैं ग्रांटी ठोकता और अदीस से समरें जो भी कोश्चन आगा जो भी अबजेक्टिव या आपका जो भी लॉंग कोश्चन है आगा सब किलियर हो जाएगा वह बहले फिजिक्स में हो चाहा है मैत में हो चाहा है किसी वीज़ी से में हो एक दम बसरता आप सिम्पल से देखिए भेक्टर चेप् तो कह सकते फुटबाल जोन है फुटबाल को मारना वह चाहीं अधीस हो जाएगा तिक ना जिसमें क्यों परिमान हो जैसे मालों की रास्ते में पथ्थर है आप बल लगा रहे हैं तो उसकी दिशा कहीं करेंगे ना अब लगा रहे हैं तो बल उसका प्रिवान हो गया इस प स्क्षिञर मैंतलब जिसमें सिर्फ मैंगनिचूड हो고 मतलब जिसमें काली परिमान आहां बहुत दीशना चाहा है कि छू राई सिंदुघ के लंभाई पानच है इसकी कोई दिसा है क्या नहीं है यह क्या आदिस है तो जिसका इसासी Umm और से नाम है झाधा कर को सदीष कहते हैं तो आते सब इस का मतलब देखो सदीष का मतलब हो ता ждd तो परिमानों हो और दिशा विर्षा हो क्या हो परीमान भी व tests अज किस भी ब्लब लगा रहे किसी भी अनल में फोकस करीगा já यह आप उसको करते हैं आते फोकस करीे जब पूस किया करता है वॉक्स करेदे तो बंट लगधा रहे हैं तो बाँ अब कम एकनीशव दिशा देगे मलोक के क्वेशन दिया है कि एक वस्तु है 40-डिगरी के कौन पाल वुत्तर के दिशा में जूकी है है इसका मतलब यह कौन सी रासी होगा स्वादीस रासी में दिशा भी होता है और परिमान भी होता है लेकिन अधिस में सिर्फ क्या होता है परिमान होता है यह सब बैस में मतलब क्या होता है तो सदीस में डाइडिक्स में लिं मैगनिचूड होना चाहिए खेक हो होना चाहिए और भेक्तर क्वांटिटीज में आपका मैगनिचूड के साथ साथ डाइरेक्शन भी होना चाहिए अब आते हम लोग आगे बात करते हैं अब देखो सदीसों का निरुपण हम लोग कैसे कर लेते हैं ठीक है ना सदीस के निरुपण करने के लिए उसमें दो सदीस है अब देखो जब भी कोई सदीस है तो इसका निरुपण कैसे करेंगा भी वेक्तर से जहां पही दरसारा है कि उसका मैगनिचूड है उसका मैगनिचूड है और यह तिरचिंदर सारा की इधर की रिशामों वो जा रही है तो इस बात से सदीसों करने उपर हम लोग क कैसे करेंगा रिपीर्सन टेंशन ओफ भेक्टर सदीस करने उपर हम लोग कैसे करेंगे उसके मैगनिचूड के उपर क्या करेंगे एरो लगा देंगे तो वह खालाएगा आपका सदीसों का निरुपर ठीक ना अगर कोई सदीस आपके पास भी है तो उस पर एरो लगा यह आपका क्यों जाएगा वह हो जाएगा सदीस का निरुपर तो यहां देखिएगा यदि भी भेक्टर है तो इसका मतलब भी उसका मैगनिचूड आउपर ला जो एरो है वो दर्साय का उसका डाइडेक्शन अगर माल लेते हैं कि हमारे पास कोई सदीस है तो इसका मतलब हो लाकि यह उसका मैगनिचूड होगा परिमान और यह जो एरो है यह उसका दिसा दर्सारा की किस दिसा में वह जाए तो चलिए आपको समझ में आगे कि सदीस क्या होती है और सदीस को कैसे रिफीट करते हैं अपनों पढ़ते हैं टाइप्स आप भेक्टर यानि सदीसों के परकार दिखो सदीस तो बहुत तरह के होता है लेकिन सबसे पहले में लोग जानते हैं पोजीशन भेक्टर किसे कहते हैं तो एक ऐसा सदीस मत एक। एक ऐसा सदीस जिसका प्रारम मुले बिंदू से होता है फोकस करी गए अगर मालों की हमारे पास यह पास त्री आक्ष है प्रफोजिशन करने वाले बात है इसके बीच में कोई एक बिंदू है यह कोई सदीश है इसका मतलब यह कौन सा सदिश होजेगा इस्तिति सदिश जिसको पोजिशन वेक्टर कहते हैं पोजिशन जो वेक्टर होता है वो कौन सा बिंदू से स्टार्ट होगा मुल बिंदू से तो कह सकते हैं कैसा सदिश जो मुल बिंदू से स्टार्ट होती है उस सदिश को पोजिशन वेक्टर कहते हैं क्या कहते हैं क्या कहेंगे पोजिशन वेक्टर कहेंगे अगर मान लिजे म यह आपके पास कोई सदीश P है ठीक है ना इसका मान देदिया आपको इसका मान देदिया कि ए-I-CAP प्लस मालो की B-J CAP यह आई-J क्या होता भी बता रहा हूं आप प्लस C-CAP के ठीक ना यह आपके पास कोई सदीश दिया अब बोले कि इसका magnitude नहीं मतलब हम दो निकाल ले है तो प्रिमान निकाले के लिए रूट लगते हैं और आई जय का गुनांग कर देते हैं गुनांग की स्कूर कषइए स्कूर प्री pending सद्राइब कैसी की सवर्स युद्ध हम लोग निकाल लेते हैं तो पोजी शेंडे मतलब बरकाची नहीं होता उसका मुल विंदू से start करना अían fuckin study पर की नाम से जानते हैं एक एसा सथी जिसका परिमान जीरो ओaware Ink 0-3-3 मतलब जिरू परिमान का सधिस काल आता है 0-3 केल आता है अब इसको समझया फोकस कदेशको मनलो कि मेरे पास कोई सधिस A है ठीक है ना आप इसी परिमान का कोई सधिस A घटा देंगे तो यह कौन सा सधिस होजएगा 0-3 होजएगा सब्सब्स लेगाउ गरियाइकJkov A lakari sit on a तो अगर मान लो कि हमारे पास कोई Sashas je है और सीको फिर मेता देंगे तो वह क्या जगा जिरी सब्सदीर, 1000 सब्सदीट रहा बेंगा पर मातरक सभीष कई चाहिए की कि बाइब एक होता है अगर देखी जाएं मातरक सभी संवने पैसे कि सजित करेंगे A-Cap से, जिस पर Cap लग जैगा वो सदिस नहीं है, वो मातरक सदिस है, यहाँ खोकस करना है तो कोई सदिस आपके पास A है तो इसके मातरक सदिस को A-Cap से denote करते हैं किसे A-Cap से denote करते हैं तो A-Cap का अग locked in सुत्र लोग निकालेंगे तो निकल जाएगा A का Vector बटा हो जाएगा एक वेक्टर का मैगनिचुड यह कैप का सूत रहता है कोश्चन में भी आपको नमरीकल सल्व करके दिखा रहा हूं जिसके माध हम सबको सिंपल लहीं है तो मात्रक सदिस यूनिट वेक्टर कहते किसे हैं तो जिसका परिमान एक होगा उसे यूनिट सबक्राइस यहाँ सबकी है यहां से कोई सदिस निकल गया यहांऽ से कुई है आड सदिस निकल गया तो यहाँ पर और 3च्ट तीनों सदिसばनी सदिस जिब यह एक ही बीदू से निकलते प्रस निकलते और इक विंदु से प्रण्म होते है। सब्सक्राइब और दूनब्स सब्सक्राइब का मेंगनिचीड से लग हो सकता है लग-अलग हो सकता है इस बात पर तो आपका इस दिशाव जाने चाहिए दोनों समान हों चुछ हो इसकी समान हो आपका समान सदिश कहलता है अब के नाम से यहां तया होता है नेको इनात्मक सदिश का मतलब क्यों होता है दो ऐसे चीस का दिशा अलग लगो एक पूरपत एक पचिम एक उत्तर तो एक दखिम अब मालों कि आपको कोई सदिस लेकर चलते यह सदिस अगर इधर जा रहा था यह इधर जाएगा ठीक ना तो यह क्या कर लाएगा अगर माल लेते हैं कोई अब इसको लट देंगे तो हो जाएगा ओलड दिये तो निकल यह Gotti सदिस हो जाएगा तो तो न्युक्रण से ठीक पूनितों देखेटर यह किलियर हो गया अब हम लोग परते हैं सदीशों का योग कैसे निकाल लेती हैं तो अब बात करते हैं कि सदीशों का एड़ करते हैं कोई दूसता सदीस समंघ्वल है इन दोनों सदीस को जब मिला देंगे उन्हें इस सदीस को मैं स सड़िसरशakes में जोड़के दिखा रहे हैं दुसरेच जोडते कैसे हैं तो पहला सदीस का ती प्राडंबवीक बिंदु तो पहला सद्जिसका प्रारंभिक बिंदु लूप जोड़ते हां जोड़ेड़े दोनों को जोड़ने से एक यहीं वेक्टर बनता है जिसका नहुं ही दे सकते हैं जीची काो इस इसको हम लोग कहते हैं तिरिह भूज का सदीस्नियम होता कि जब दो भेक्टर को जो गुझे एक तिसरा वेक्टर आजाएगा तिसरा जो सदिता है सदी ब्लाबर तो हो जाएक का चीब रहाबर ì two angles and threeill 97 तो गदिय्क एक्षपल मैं देता हूं कैसे सद्याइस ओको जोड़ी जाती है माला थे आपका ऐसे झारा है दुसरी ट्यक्जामपल कोई सद्सai सब हैं और यह जो जो जिख़ा यह सब आपका यहाँ तो बताने पहला सदीस का अंतिम और दूसरा का सादिस का प्रारंविक को ना एक तो आपका विट्टर अब इन दोनों को मिला देंगे स्थ 11 बने इसको ठीक ना सब्सक्राइब तो त्रिभूजों का सदिस नियम यह होता है और दो सदिसों को जोड़ेंगे कैसे तो पहिला सदिस का तीर चीन अदूसर का सदिस का प्रारमिक बिंदू इन दोनों को जब सदिस नियम क्या होती है अब सब्सक्राइब करते हैं अगर मान लेते हैं आपर समझेगा ध्यान से मान लेते हैं कि हमरे पास कोई वेक्टर ए है इसकी दिसा ऐसे जारी है ठीक ना कोई दूसरा सदिस ऐसे है और इस वेक्टर का नाम देदी आपको माइनस बी वेक्टर क्या है माइनस बी वेक्टर अब भाई इसको हमें क्या करना घाटाना है पहला सदिस ए हो गया दूसरका सब्सक्राइब ब्रेफ सब्सक्राइब वोगण अच्वार्ण और यह वकारा सब्सक्राइब thời भी मिल जाएं तिसाथ ब्लेफट सब्सक्राइब हो जाएगा ब्ली मिल थेंगे औरसी सकते होते में सरफ दिए सबस्ट्रेक्शन देखते हैं सबस्ट्रेक्शन अगर सबस्ट्रेक्शन गाटाव में क्या होता है कि मीनस को प्लिस बना कर चलेंगे नगर अगर मानों यह वेक्टर यह दुसरा बी वेक्टर है तो ए वेक्टर का अंती मेरो और दुसरा हवेटर का प्रेडमिक बिंदू से जोड देंगे तो इस त्रह से सदिसों का वहता है सदिस कितने प्रकार के होते हैं उसके बाद सब्सक्राइब करते हैं वसके बाद सब्सक्राइब करते हैं सदीसों का गुना क्यों आता है कि सदीसों का अदिस गुनन फल भी करते हैं अगर माल लेते हैं कि हमारे पास कोई सदीस A वेक्टर है और इसमें किसी अदिस से, मतलब किसी अचर से गुना करते हैं लेमडा से गुना करते हैं तो होता है कि किसी सदीस में अदिस से गुना करते है तो वह सदीसे होता है अगर सदीसcket कोना करिंगे तो क्यों जैगा हो जाएगा सदीस हम आथे हैं दो सदीसओ का अधिस्ट गुणन developed का सदीस सब्ढ़ सब्णांट। का अधिस गुणन दो सदीसों का अधिस्ट गुणन और अग्यों सब्सक्राइबुस सब्सक्राइबूस यह लेकिन अगर जहां पर क्रोस लग गया कि इसका मतल्री दोश अधिस ओ को सदीस को दोट लागा करते हैं तो दोश इसों को दोट लागार करते हैं अब आत्यामů बात करते हैं तिए दो सद्वीस का अधिस गुनार फालोगया, इसका सुतर होता है कि A 벡र का मेकनिच객 इंटू होता है Cos Theta और यहाथ सद्वीस में सुतर होता है कि A 벡र में वेक्टर का मैंगिनीचीट इन्टो हो जाता है साइन थीटा तो दो सदी रहीं हो गया आदिस गुनन और यह हो गया सबीस गुनन इसमें सुत्र होगा ए डॉत का है मीचुट इनमे इन्टो भी रिखिट इन्टो कॉष्ट टीटा आए x V इसको बहनागे a x be a various v vector يا a tv तर या और בि इसको कहा सकते हैं इसको डाइस को दोट प्रोडंक्त इसको सब्प्रोड़क्ट एसको भेक्टर प種 में चुन्ठि करिजा सकती है सब्सक्राइब कर दोसे हैं तुमानों कि आगर यहां पड़ना चाहते हैं यहां पर तो सब्सक्राइब चलते हैं तो यहां पर a vectors dot b vectors कमान कितना आएगा देख सकते हैं अगर देखी जाया तो इंटु हो जगा बी वेक्टर का मैगनिचुड तो थीटा कमान अगर देखी जाया तो अगर जीरो लेकर चलते हैं समनांतर लेकर चलते हैं तो वहां पर अगर यह दूसरा कर्णिसां लोग लेकर चलते हैं ठीटा कमान अगर हम लोग लेकर चलते हैं नवब यह लंबव लेकर चलते हैं दोनों सदिस एक दूसरे पर कितना डिगरी का कोन बनाते हैं तो यहां पर देखेंगे इनके बीच क्या माना रहा है एवेक्टर dot b vector तो यहां सब्सक्राइब यहां पर दिमागों बैठा लेजिए कि जब दो सदिस एक दूसरे के उपर लंब है जब दो सदिस एक दूसरे के उपर लंब है देखेंगे दो सदिसों का दिस गुनन पर जब जीरू आएगा तो कितना डिगरी कोन बनाए नबब डिगरी का इसके मतलब वहां पर दोनों सदिस के होंगे लंब बहत होंगे ठीक है यह दो कंडिसन आपको इस्तिती याद रखनी है उसके बाद हम लों यहां बात करते हैं दो सदिसों का दिस गुनन तो अदिस गुनन में जरास और चलते हैं अगर माल नेते कि अदिस गुनन में एक और कंडिसम लो लेकर चलती है ही कि अगर डॉट में आई का आई से गुना करेंगे चाहें जे का जे से गुना करेंगे या के का के से गुना करेंगे तो आपा बूंए अगर फैक्र ऑन हट्स हरा सुछीक야 जसा सैंफे सो गुना करेंगे घृडब 5 आई ज ह्वाहन पह समझे में आपको बता रहां यह क्या है तो अगर टीन ऑउर नगा अपना यूनिट होता है तो ये आपका सब् 겹ाई एक्सरी तो यूनित होता है उसको हम लोग जे कैप कहते हैं तो तीन अगर मालों कि सदीस रुप में लिखेंगे तो भाई मालों को जदीस आपके पास पी है तो तो चम्माइबस्ट यूनित्मियों इसकोसांठ यूट्रंड इसांझ को एक्स का क्विकार व। द क्योप्याइबस्ट निपता है। जो होता है उसके स्क्यूआर कर देंगे क्यूंग्त इक व्यूट्री मजट्स स्क्राइब यहां पर यहां पर अगर को यहां पर अगर जैसे करते हैं फोकस करेंगा यहां पर आख मुंद के मान कितना आजाएगा आपका जीड़ों आजएगा जब अलग अलग गुना करेंगे तो जीड़ों आ जाएगा एक दम रखा हुआ है अब इसमें क्या होता है कि मानलों अगर इसमें सादिश में आईका आप आई से गुना कर दिये आदिश के आएगा अगर हम लोग J का गुना अगर के से करेंगे तो यह आपका J अरता हो Byट जै थह को यह अगर आपका आई से गुना करते हैं तो यह आप कर इस बात को समझते हैं यह चक्री के दोर इसको समझें तो और जो पॉइंट है उब आपका यहाई कैसे गुलाफित से निकलकाड़ी करें सब्यकिते हैं और फोकस करें से चल भाई में चल तो अगर सोचो यहांपर आई काम के वेक्टर से गुना करेंगे कॅध से चंज़े हैं there stressful minus लेगा नहींगा तो यह घुना की बचा मैनिस लग जाए है सबस्द करके तो इस तो इस तो तोस दिसों का आपको समझ में आगी होगीес तो यहां पर दो सदिसों का अधिस गुनन में क्या है अगर सेम का सेम से गुना करेंगे तो वन लेकिन अला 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 गुना करेंगे तो जीरो लेकिन यहां पर कॉंडिशन थुरा सा समझेगा दो सदिसों का सदिस गुनन में क्या होगा कि सेम से गुना करेंगे आई का आई स सथीघ्र यहां पर दो सदीचों कषद कोन लेकर छलते हैं अगर डिवPro आपर टिस最近 करेंगे तो पुड़ा मान कर देगा जीरो अगर यहां पर फोकस करेगा जब एक क्रोस बी कमान जीरो आजाएगा तो आख मुंद का बोलेंगे कि अमवर लिकर चलते हैं ठीटा कमानी है आपका नवबेडीगर उठा कर चलते हैं और तो यहां पर आपका भेला अब हाइगा तो यह उगर ठीटा कमाड नब डिग जब जीरो आएगा तो अगर दो सदीसो का सदीस गुनन पल जीरो आए तो इस तरह से सदीसो का जो अदिस गुनन है जो बिस्तार साथ को समझ में आगी होगी आप जैसा एक डून नोमेडिकल कोश्चन दो सब्सक्राइब करते हैं उसके बाद इस एक्सरसाइज को स्टॉब करेंगे अब दो कोश्चन अलों देख लेते हैं देखिए यहां पर दो सदीसों का दिस गुननन फर्म पर में कोश्चन देखते हैं दिया कि सबसे पहले जो दोनों सदीस दिया क्य करेंगे डॉट प्रोडक्त में दो गुना करेंगे अगया पर दॉट में गुना कैसे करते हैं इसी कांस में आपको एक जंपल दिया देखो आई के गुणांगग एक गुनागे नाई तो करेंगा वन होगा फाइब का गुनागंक आपकर क्ता हुआ इसे गुना झेल्टास संदานीते जिन खुना होगा था यह का गुनागर अलुए का अनन गीक्ता हुआ होगा तो यह हो जाएगा आपका चार पांच नो तीन बारा हो जाएगा ठीक है ना यहाँ पर A.B कमान बारा आगे अब इसका मैगनिचूड एक एक वेक्टर का निकाल लेते हैं तो मैगनिचूड कैसे निकालना बता था आई जे के का जो गुनांग है उस पर रूट लगा के स्कॉ अब इसका मैगनिचूड आपको पूरी तरह से निकाल गया अब आगे चलते हैं अब सुत्र क्या होता है a vector dot b vector का सुत्र होता है कि a का magnitude into b का magnitude into cos theta अब बात करते एक का मैगनिचूड कितना है एक मेगनिचूड कमान रूट अंदर थीरी है अब बात करते हैं कोश ठीटा बढ़ागो बारा बटा रूट अंदर एक सो पचास का बाहर निकलेगा कि नहीं यह हम लोग देख लेगा फैक्टर कर जीए एक सो पचास का दो तो पचातर हो जागा ठीक ना फिर तीन से लगाए पचीस त्या पच्छातर फिर पांच पचाहप पचीस और पांच का रूट बनेगा ठीक नैंगे तो निकले कों यूनिवर्स यह कॉस इसके संग्जूर जाएगा ठीटा बढबाबटा पांच रूट 6 यहां आपका क्या निकल गया कौन का मान निकल गया तो यसे निकलना लगा दिना दोश अधिस गुनन फल कर अब दोस अधिस गुनन करने के लिए उसमें आप पर अपरे शुटर का सूत्र कैसे होता अगर दोसरी समरे पास है तो यह पर आई जीक है पहले लिखेंगे फेर दूसरी सदिसके गुनांक ऐसे लिखेंगे तो ऐसे सजाका साधनिक रुप में हमें गुणा करते हैं ठीक है जैसे एक्जामपल के तौर पम्लोग समझते हैं अगर पहले सजी से दूसरा सजी से है तो यहाँ पर क्या करेंगे ए भेक्टर क्रॉस होगा भी भेक्टर यहाँ आपको पहले आई जे और के का लि यहाँ पर 2 है यहाँ पर माइनस 2 है और यहाँ पर आई का गुनांग कितना माइनस 1 है हो गया ना ऐसे आपको सदीस गुनान फल करना या देखीगा दो सदीस दिया रहेगा था आई जेके का गुनांग आपको लिखना पहल का लाइन में पहला सदीस दूसर का लाइन में द में बचाने को दें कर देंगे थिडी हो जाएगा है सब्सक्राइब बच रहा है तो मैंने स्टू का मैस्ट न से गुना करेंगे तू बीच में चीन होता है प्लस के उठाएंगे अब देखो यहांपर केक आमने समने केल में सब गए तो बचेगा मैनिस टू टू और खेगा तो मैनिस टू करेंगे जीक्स पर देखी जाए यहांब तो आ गया फोर जेका आगया आपका इंसर यहांपर आ गया एक बरोड यहां पर जाहां लोग देख लेते हैं दूसरा वाले यह कटीस यह कड़िस्ता माइनस टू यह पर रहा है यहां पर टोटाल बेलू क्या रहा है जीरो आरहा है आपको बता दियेगा था कि अगले वीडियो में हम लोग इसके नोमेरिकल को सब करते हुए फिर मिलेंगे